भोजन के उपरांत ये उपाय करने से आंखों में कोई भी बीमारी नहीं होती है। आज के समय पर लगभग लगभग प्रत्येक व्यक्ति आंखों की कुछ न कुछ समस्याओं को लेकर परेशान रहता है, जो अज्ञानता के कारण परेशानियों से जूझता रहता है। आंखों की समस्याओं से बचने के लिए बहुत से उपाय हमारे आसपास होते हैं, लेकिन उन उपायों के विषय में पर्याप्त जानकारी न होने के कारण उन उपायों के फायदे से वंचित रह जाते हैं। उन्हीं उपायों में से एक उपाय जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, उसको बताने जा रहा हूँ। यदि आप उस उपाय को रेगुलर करते हैं तो आंखों में बहुत ही अद्भुत लाभ देखने को मिलेगा। जब भी आप भोजन करें तो उसके उपरांत अपने दोनों हाथों को बेसिन में अच्छे से धुल लें। इसके पश्चात हाथों की गीली अंगुलियों को अपनी आंखों में लगाएं। हाथ की गीली अंगुलियों को कुछ सेकंड के लिए आंखों के ऊपर रखें। इसके पश्चात उसी गीले हाथ से दोनों आंखों में हल्का मसाज करना चाहिए। जब आप गीले हाथ से अपने दोनों आंखों का मसाज करेंगे तो आप देखेंगे आपके दोनों आंखों में बहुत ठंडक महसूस होगी और एक अद्भुत शांति महसूस हो सकती है। इसके पश्चात उन्हीं गीले हाथों को अपने पेट के ऊपर हल्के से फेरना चाहिए। ऐसा करने से पेट के अंदर भी शांति महसूस होती है और भोजन व्यवस्थित हो जाता है। यदि आप इन उपायों को अपने प्रैक्टिस में लाते हैं और हमेशा ऐसा करते हैं तो आपकी आंखों में कभी भी समय से पहले कोई भी बीमारी नहीं होगी, ऐसा बड़े-बड़े ऋषि और योगियों का कहना है। तो मेरा आपसे अनुरोध है कि प्रतिदिन भोजन के उपरांत गीले हाथों को अपनी आंखों में फेरना चालू करिए, जिससे आपको आंख से संबंधित कोई भी बीमारी न हो सके। यदि ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरों को शेयर करें। बहुत बहुत सा धन्यवाद।